हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल रसोई की चटकाने तो आज हम बनाएंगे राजिस्थान का फेमस स्पेशल बाजरे का खीचड़ा तो इसके लिए मैंने भिगो दिये हैं थोड़े से चॉंगले पानी में डाल देने हैं बस यह लिया है इस तरह का बाजरा जो कि आपके आसपास की किसी भी चक्की की दुकान पे जहां आठा पिसा जाता है उस पे आपको मिल जायागा जो की पहले से ही तयार किया हुआ होता है यह इस तरह से हलका सा पिसा हुआ या टुक्रों में दलिये के रूप में मिलेगा जो की पहले से ही फटका हुआ होता है, जिसके अंदर आपको कच्रा निकाल के दिया जाता है, तो इस तरह का बाजरे का फटका हुआ दलिया ले लेना है, एक पड़ों मेनी ने लिया है, बस तो फिर किया, इस तरह से मिना महनत एक हो जादा इसमें टाइम वेस्ट ही है, हम बहुत ह यह दलिये को बाजरे जो की से लिए ले मार इस तरी ते हमें इस चार बार सी भात yalग दल के लिए ऑफ लिए चज कई यूफ गाल जो बाजरे की छिल्की होगें यह इस तरी से निकल जाएंगे था धूदो लेना और थे निकलतों राजसतान में हर जगे से अलग अलग तरीके से बनाया जाता है तो हमारी यहाँ इस में चौंड़े डालके बनाया जाता हैं तो आप तर इस तरह से मैंने 2-3 बार इसको अच्छी तरछा निकालते हुए बाचिरी को दोलिया है बस इस तरह का खीचड़ा बनाना है कि आप थोड़ी देर में बहुत ही टेस्टी वाला बना लेंगे तो इसके अंदर मैंने जब एक कटोरी के करीब बाजरा लिया है तो उसके अंदर पान से छे कटोरी फुल भरी विप पानी की हमें द्ले लेनी है इस तरह से पानी पूरा लेने के बाद इसके अंदर हम डालेंगे चाउले जो भुगों के रखे हैं इन्हें पानी से एक दो बार निकाल के इसके अंदर डाल देना है अब इसके अंदर डाल देना है दुला हुआ बाजरा इसको भी इसके अंदर डाल देना है बहुत टेस्टी और नमकीन वाला बनता है इसे गी के साथ खाया जाता है तो इसे नमकीन बनाने के लिए इसके अंदर डाल देना है नमक एक चमबच के करीब नमक डाल दिया है मैंने आप इसे रख देंगे मीरियम आज पे पकने के लिए बस एक काम करते रहना है कि इसे लगातार चलाते रहना है ये नीचे चैटने लगेगा तो हम इसे चलाते रहेंगे कम से कम 10 या 15 मिन्ट बाद ये गाड़ा होने लगेगा और जो इसके अंदर चॉम्ले डाले हैं वो भी पकने लगेंगे तो बस इसे बराबर चलाते रहना है इस तरह हम हिलाते रहेंगे ताकि ये नीचे चैटने नहीं और जब ये गाड़ा होने लग जाए तो हम इसे लो फ्लेम पे कर देंगे और फिर इस तरह से ये तयार होने लगेगा कम से कम 20-25 मिनिट इसे पकाना है ताकि चंब्डे भी अच्छे तरह से इसमें पक जाए और ये इस तरह से हिच्ड़ा तयार गो जाए तो हमारा तयार गो चुका है ये इसे गरम-गरम ही खाया जाता है इसके अंदर घी मिलाया जाता है और अगर ये ठंडा हो जाए तो इसे छाच या दही के साथ में खाया जाता है सर्दियों में सबका स्पेशल और राजिस्तान का बहुत ही खास माना जाने वाला ये बाजरे का खीचड़ा बहुत जल्दी तयार होने वाला और बहुत ही बाड़ी को गरमी देने वाला इस तरह से इसको बना के खाया जाता है इस तरह के खीचड़े को बनाएं और एक बार जरुन खाएं और सर्दियों में इसका लुप पुटाएं थैंक्स पॉर वाचिंग